तो इन सभी सब्जेक्ट का अब तैयारी कैसे करें, किस किस के लिए क्या बुक लें, तो मैं कुछ बुक अगर मैं आपको बता दूं, जैसे कि अब सब्जेक्ट्स आप सभी को पता है, अपने अपने सुन लीजिएगा। फाइनेंशियल मैनेजमेंट, हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? अभी SOL दिल्ली यूनिवर्सिटी के पोर्टल पे आप सभी को सब्जेक्ट सिलेक्शन का ऑप्शन आ गया था। सेमेस्टर वन वालों ने तो पहले ही सेलेक्ट कर लिया, सेमेस्टर थ्री में जो गए हैं उनको भी सिलेक्शन का कौन-कौन से सब्जेक्ट लेंगे, जिसमें से छह सब्जेक्ट दिए जा रहे हैं, और सेमेस्टर फाइव वालों को भी छह सब्जेक्ट दिए जा रहे हैं। कौन सा सब्जेक्ट आपके लिए बेस्ट रहेगा, इसके ऊपर मैंने अलग-अलग सेपरेट सेपरेट वीडियो बना दिया है। आप ज़्यादा जानकारी के लिए आप वीडियो के लास्ट में या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके चेक करेंगे, इसका लिंक मिल जाएगा आपको, कौन सा सब्जेक्ट आपके लिए बेस्ट है। आज हम बात करने वाले हैं, कुछ बच्चों के जब ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं ना, तो मुझे थोड़ा सा डर सा लगने लगता है। अब सेमेस्टर वन वाले बच्चों तो एकदम ये मान के चलो इनको अभी कुछ नहीं पता, कुछ नहीं पता, इसके बारे में मैं क्या बोलूं, और मैं बोलूं भी तो फिर वो, वो बच्चे मेरे पास जो ऑफलाइन बच्चे, ऑफलाइन भी बैच लेता हूं मैं, तो उनसे मैं पूछ रहा हूं कि भैया आपके फ्रेंड सर्कल ग्रुप में क्लासेस ले रहे हैं नहीं ले रहे हैं, बोल रहे हैं अभी नहीं पढ़ रहे हैं, बोले पेपर से दो महीने पढ़ेंगे। तो सेमेस्टर वन वाले बच्चों का तो बुरा हाल तय है, सेमेस्टर तीन वाले जानते हैं कि हमारा भी हुआ था, तेरा भी होगा। अब सेमेस्टर थ्री के अंदर बहुत बच्चे कह रहे थे कि सर अब क्या हम पढ़ना कब से चालू करें, क्या स-, छोटा सब्जेक्ट है, बड़ा सब्जेक्ट है, कैसे पढ़ें नहीं पढ़ें, एक बार ये बता दीजिए। देखो मेरा काम गाइड करना है, आपकी इच्छा के ऊपर टोटल डिपेंड करता है। सेमेस्टर तीन में सब्जेक्ट में एक है फाइनेंशियल मैनेजमेंट जिसको हम एफएम कह देते हैं, एक है हमारा बिजनेस स्टैट्स जिसको हम बीएस लिख रहा हूं, और एक है हमारा principle of marketing, principle of marketing, और ये है प्रोग्राम के अंदर। अगर सेम ऑनर्स में चले जाएं हम तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट है और बिजनेस मैथ्स आ जाता है और पीओएम है, ये तो है। इसके अलावा कौन-कौन से सब्जेक्ट है? इसके अलावा भी आपको काफी सारे सब्जेक्ट्स दे रखे थे, जैसे कि इकोनॉमिक्स दे रखा था आपको, और अलग-अलग सब्जेक्ट सिलेक्शन का था, जैसे कि आपको रंगमंच गिवन था, जैसे कि आपको ई कॉमर्स गिवन था, बिजनेस कम्युनिकेशन गिवन था। तो ये बाकी के सब्जेक्ट्स ना बहुत सारे आपको गिवन थे, वो स्टूडेंट के पोर्टल पर मैंने अलग-अलग डिस्कस किया है। सर ये सब्जेक्ट हमारे पास जो है आसान है, मुश्किल नहीं। तो कुछ बच्चे एफएम को और बिजनेस स्टैट्स को और ऑनर्स वाले एफएम को और बिजनेस मैथ्स को बहुत आसान सोच रहे हैं, एक महीने में हो जाएगा या डेढ़ महीने में हो जाएगा। तो मैं आपको गारंटी से बोल सकता हूं कि ये सब्जेक्ट आपको बहुत महंगा पड़ने वाला है। और आप ना चीजें समझो, मेरे बताने की जरूरत नहीं, आप अपना कॉमन सेंस भी लगाओ कि अगर आपका सेमेस्टर थ्री में बैक आ गया तो आपका आ जाएगा सेमेस्टर फाइव, और सेमेस्टर फाइव के सब्जेक्ट्स भी मैं बता देता हूं, और सेमेस्टर फाइव वाले बच्चे भी सुन लो। एक आपका सब्जेक्ट है सर इनकम टैक्स, जो कि अगले साल पूरा बदल जाएगा। अगले साल प्रपोजल आ चुका है कि भैया 2010 से चल रहा है, पूरा बदल देंगे। उसमें तो हालत खराब है सबकी, टीचर को समझ में नहीं आ रहा है कि उसमें क्या क्या चेंजेस आएगा, क्या देखेंगे। इनकम टैक्स के बाद मैनेजमेंट अकाउंट, भाई साहब किसी को अगर अकाउंट्स पढ़ा है ना, उससे ये बस पूछ लेना स्टैंडर्ड कॉस्टिंग कैसा था, और उसमें से 20 नंबर का क्वेश्चन आएगा मैनेजमेंट अकाउंट में, इतना टफ पड़ जाता है। बिजनेस इकोनॉमिक्स, बिजनेस इकोनॉमिक्स इसके साथ साथ आपके कुछ और भी सब्जेक्ट दे दिए गए, जैसे कि एक बहुत अच्छी बात है कि एफएम दोबारा मिल गया उन बच्चों को, तो तीन वाले बच्चों ध्यान से देख लो, पांच में दोबारा एफएम आपको सेम पढ़ने दिया जाएगा, जा या जा सकता है। du के ये पोर्टल में या du के सब्जेक्ट सिलेक्शन में ये मान के चलो एक ग्लिच मान लो या उनकी मिस्टेक्स मान लो। मैं तो बोला बच्चे तुम एफएम ले लो, तीन में पढ़ा है तो फिर वही पेपर लिख के आ जाना, वैसा ही आएगा पेपर। तो ये सब्जेक्ट्स है, और ये सब्जेक्ट मैं कहूँ ना कि एक ये अपने आप में पूरे du के अंदर जितने भी सेमेस्टर है उसमें से सबसे टफ सेमेस्टर पांच और सबसे सब सबसे टफ सब्जेक्ट में माना जाता है इनकम टैक्स और कॉर्पोरेट अकाउंट, बिजनेस मैथ्स और स्टैट्स भी है। तो अगर आप इस सब्जेक्ट के अंदर एफएम नहीं पढ़ रहे, कुछ नहीं पढ़ रहे, कैरी करके ले गए सेमेस्टर पांच में, और सेमेस्टर पांच के अंदर एक भी सब्जेक्ट में फेल होने का मतलब है आप पूरी तरीके से फेल माने जाओगे और आपको अगले साल फिर एक साल पूरा वेस्ट होगा। हम सभी का भी कुछ ना कुछ ड्रीम है, लेकिन हम कहीं ना कहीं भटक जाते हैं। फेस्टिवल सारे निकल गए और अपकमिंग टाइम में फेस्टिवल आएंगे, तो आप समय देख लो, आपके पास आज लास्ट है इकतीस अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर से पेपर है, तीन महीने यानी नब्बे दिन भी नहीं बचे। नब्बे दिन में आपके कम से कम दस पंद्रह दिन का फेस्टिवल भी निकल जाता है और शादियां भी इस टाइम पे चालू हो जाती है। तो हम क्या करते हैं यार, शादी बार बार नहीं आएगी, चले जाते हैं यार, फेस्टिवल तो एक बार मना लेते हैं। इतना टाइम खराब होगा जिसकी कोई लिमिट नहीं है। तो मैं सभी बच्चों को कहना चाहूंगा, आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है, जो नहीं पढ़ना शुरू किया सितंबर के मंथ में फेस्टिवल नहीं है, जी जान लगा के सिलेबस को खत्म कर लो। अक्टूबर और नवंबर शादी और फेस्टिवल से भरा हुआ है, उस चीज को आप समझो। आप ना चाहते हुए टाइम बचा नहीं पाओगे और आपका लाइफ एकदम से मान के चलो एक पेपर भी कैरी करना दिक्कत है, और पांच वाले बच्चे तुम तो उस सिचुएशन में हो, do and die वाली बात है। तो इन सभी सब्जेक्ट का अब तैयारी कैसे करें, किस किस के लिए क्या बुक लें, तो मैं कुछ बुक अगर मैं आपको बता दूं, जैसे कि अब सब्जेक्ट्स आप सभी को पता है, अपने अपने सुन लीजिएगा। फाइनेंशियल मैनेजमेंट, इसके लिए बुक लेना है आपको आरपी रस्तोगी। जैसे इसके बाद अगर मैं बात करता हूं फाइनेंशियल मैनेजमेंट के बाद बिजनेस स्टैट्स, इसके लिए बुक लेना है जेके ठुकराल। बिजनेस स्टैट्स के बाद बिजनेस मैथ्स, जिस सेमेस्टर में अपने आप बच्चा देख लेगा अपने सेमेस्टर लिख के, मैं सभी के बुक के नाम लिख देता हूं, इसका भी जेके ठुकराल।
इनकम टैक्स, इनकम टैक्स के लिए बुक के लिए गिरीश आहूजा, और एक और बुक है हमारा गिरीश आहूजा के साथ साथ आर्टेक्समैन की आती है आपकी वीके सिंघानिया, बट ज्यादातर कॉलेज में दोनों बुक कॉमन ही लेके चलते हैं। मैनेजमेंट अकाउंट, मैनेजमेंट अकाउंट मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं लेकिन मैं पूरे वर्ड बोल रहा हूं। मैनेजमेंट अकाउंट में आएगा M N Arora. Business maths, sorry business economics, business economics के तीन राइटर हैं बेसिकली, एक टेक्समैन का है, एक दीपश्री का है और एक डीडी चतुर्वेदी है। दीपाश्री और एक डीडी चतुर्वेदी, कोई सा भी ले सकते हो, दीपाश्री। और कौन सा सब्जेक्ट है sir? Principle of marketing. Principle of marketing मैंने ये कह दिया है बच्चों के कि भैया जो बच्चे हमारे पास पढ़ रहे हैं उनके मैंने कोर्स में इसका बिना कोई चार्ज लिए फ्री में डाल दिया है प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग सेमेस्टर थ्री के लिए, भैया आप पढ़ लो। क्योंकि मैंने सोचा था पहले पढ़ाऊंगा, फिर बीच में लगा कि यार प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, ज्यादा सब्जेक्ट हो रहा है, तो मैंने चार यूनिट रिकॉर्ड करके दे दिया है उनको। ये सारे best books हैं। सर how to study, हमें कैसे पता लगे कि हम एक महीने में कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे? तो अभी अगर आपने बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं कर पाया तो आपको तो पंद्रह दिन लग जाएगा अपने आप को रनअप बनाने में अच्छे से। सर स्टडी करने के लिए देखो यूट्यूब पे हमारे चैनल पे सभी क्लासेस जितने भी नाम लिए हैं सभी क्लासेस की वीडियो डल रही हैं और उन सभी वीडियो को आपको स्टार्टिंग से देख के चलना पड़ेगा, शुरू से ही उसको देख करके आपको चलना पड़ेगा, प्लेलिस्ट में आपको ढूंढना पड़ेगा। और मैं इसके अंदर कंफ्यूजन मत होना, मैं पहले क्लियर कर दूं क्योंकि एफएम मैंने पहले भी डाला हुआ और एफएम मैंने अब भी डाल रहा हूं, तो लेटेस्ट वाले से आप देखिएगा, पुराने वाले से मत देखिएगा। मैं इसलिए कह रहा हूं कि पुराने वाले में फिर मिक्सअप हो जाओगे नए और पुराने, तो उसमें दिक्कत होगी। एक तो आप यूट्यूब से पढ़ सकते हो या अपने घर के आसपास जहां भी आपको बेस्ट आपके ब्रदर हो, आपके जो भी आपके सीनियर है, उनसे आप हेल्प लेके पढ़ाई स्टार्ट कर दें। प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है भाई सारा। तीसरा ऑप्शन, जिस बच्चे को लगता है कि भैया हम यूट्यूब से नहीं पढ़ सकते, ऐड से परेशान है, हम यूट्यूब पे बड़ी दिक्कत होती है, तो हमारा कोर्स भी लॉन्च है। मैं ये नहीं कह रहा आप ले लो, जिस बच्चे को लेना है ले सकता है, जिसको नहीं लेना वो कोई दिक्कत नहीं है, आप जैसे पढ़ना चाहते हो, मेरा एक ही मुद्दा है, पढ़ लो। इस कोर्स के अंदर मैं बस बता दूं आपको अभी फोर फोर नाइन, चार सौ उनचास यानी चार सौ पचास रुपए मान लो, जिसके अंदर एक सब्जेक्ट का प्राइस है, जिसके अंदर एग्जाम तक की फीस है, इसके अंदर आपको डाउट है, इसके अंदर आपको लाइव क्लास है, इसके अंदर आपको पीडीएफ नोट्स है, सारी चीजें इसके अंदर लगभग दिया जाता है। बुक आपको खरीदनी पड़ती है।
हम पूरा पूरा बुक फॉलो करते हैं, आप जान रहे हो। तो मेरा यह कहना है कि भाई आपके पास सिर्फ और सिर्फ 90 डेज कहने के लिए हैं, इसमें भी आप 15 दिन माइनस कर दो तो बहुत कम दिन बचे हैं। बुक का भी नाम बता दिया। तो बस मेरा इस वीडियो बनाने का पर्पस यही था कि भैया आप पढ़ने लग जाओ, या तो आप यूट्यूब से कंटिन्यूटी में पढ़ने लग जाओ, या फिर आप आसपास जो भी आपके ट्यूटर हैं वहां से आप पढ़ने लग जाइए, सीनियर से पढ़ने लग जाइए, जिसको कोर्स लेके पढ़ना है पढ़ सकते हैं। कोर्स के अंदर हमने इस बार बहुत अच्छा काम किया है कि हर डाउट के अलग नंबर, और अब हैंड रेज का भी ऑप्शन डाल दिया है कि आप जैसे मैं अभी पढ़ा रहा हूं और आपके मन में आया सर ये क्या लिखा है, ये जेके क्या है, आप हैंड रेज करोगे आपकी वीडियो नहीं दिखेगी, आपकी वीडियो नहीं आएगी। बहुत बच्चे अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, किस कंडीशन किस पोजीशन में बैठे हुए हैं, अनकंफर्टेबल, आपकी सिर्फ आवाज आएगी मेरे पास। आपने अपने पास बटन दबाया और बोला सर ये ये जेके का मतलब क्या है, मेरे पास आवाज आएगी, मैं बोलूंगा जेके का मतलब जेके ठुकराल है, बोलोगे ओके, आप काट दोगे, बस ऐसे, यानी नॉर्मल बात होगी, बस फेस मेरा तो आप देख पाओगे, मैं आपका फेस नहीं देख पाऊंगा। इस हिसाब से हमने एप्लीकेशन को पूरा डिजाइन करा दिया है। तो काफी सारे फीचर्स हैं उसके अंदर, और एमसीक्यू टेस्ट भी डाले जा रहे हैं उसके अंदर फॉर उसके लिए, तो वो सारी चीजें। बाकी मेरा तो मुद्दा यही है कि आप पढ़ने लग जाइए, जिसको कोर्स लेना है कोर्स ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, डिस्क्रिप्शन में सारी जानकारी गिवन है, डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर गिवन है। अपने टाइम को वेस्ट मत करियो, मत करिए, कभी दोबारा ये आएगा नहीं लौट करके। होपफुली आप मेरी इन चीजों को समझ पाएंगे और अपने कनेक्ट पर कर पाएंगे। इतने टाइम से अगर मेरे साथ जुड़े हुए हैं, आपके जो भी सीनियर होंगे अगर वीडियो देखता है तो जरूर आप गाइड करिए अपने साथ अपने जूनियर का। तो मिलते हैं हम ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you so much. और भाई चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे, लाइक तो बाद की बात है, सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे, लाइक भी नहीं कर रहे, तो करो भाई करो, आपके लिए मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं तो उसका फल कम से कम मुझे मिलना चाहिए। तो आप करो, चैनल को सब्सक्राइब भी करिए अगर वैल्यूएबल लगता है तो। Thank you so much, मिलते हैं।